हेलो फ्रेंड्स, हम लोग बात करेंगे कि जो भी हमारे पब्लिक एंटरप्राइजेस होते हैं उनका स्वरूप कैसा होता है, उनकी संरचना कैसी होती है, है ना। तो पिछले चैप्टर में जो भी हम लोगों ने पढ़ा हुआ था, सोल प्रोप्राइटरशिप, पार्टनरशिप, फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी पढ़ा था और साथ में हिंदू फैमिली बिजनेस पढ़ा था और साथ में फिर हम लोगों ने कंपनी फॉर्म भी पढ़ा था। वो सारा जो है वो प्राइवेट सेक्टर के लिए रहता है, ठीक है, निजी क्षेत्र में। सरकारी उपक्रम कैसे होंगे उसको देखने की बात करते हैं। तो सबसे पहले तो आप ये समझिए कि कार्यों की प्रकृति कैसी है और सरकार से किसी भी सरकारी उपक्रम का कैसा संबंध है उस पर आधारित करेगा कि वो किस तरह का स्वरूप ले। समझ रहे हैं? फिर से समझिए, कोई भी सरकारी उपक्रम कैसा होना चाहिए ये उसके कार्यों की प्रकृति के आधार पर निर्धारित किया जाएगा। उसके, उसकी खुद की आवश्यकताएं कैसी है और सरकार से वो किस हिसाब से संबंधित है, सरकार के बहुत ज्यादा क्लोज है, सरकार से थोड़ा दूर है, सरकारी खजाने से सीधे सीधे चीजें जा रही हैं और सरकार का ही उसको एक अंग माना जाता है पूरी तरह से या नहीं माना जाता है, ये सारी चीजें इस पर आधारित होता है कि उसका फॉर्म कैसा होगा, उसका, उसका जो स्वरूप है वो कैसा निकल करके आएगा। अच्छा, और एक जनरल प्रिंसिपल भी आ जाता है। जनरल प्रिंसिपल समझते हैं, मतलब आमतौर पर क्या बात है, आमतौर पर भी कोई भी आपका पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है उसका काम क्या है, उसको खुद से इस तरह का काम करना है कि जो उसके ऑर्गेनाइजेशनल फंक्शंस हैं क्या क्या होंगे, परफॉर्मेंस अच्छी रहे, है ना, और जो भी उसको उत्पादन करना है उसकी उत्पादकता अच्छी रहे। तो इस तरह के जो उसके ऑर्गेनाइजेशनल फंक्शंस हैं उनका निर्वहन अच्छी तरह से हो, जो भी उसके संगठनात्मक कार्य हैं उनका निर्वहन ठीक तरह से हो, ये प्राथमिकता रहेगी। तो वो किस तरह के फॉर्म में अच्छे से हो पाएगी, किस तरह का संगठन का स्वरूप होगा, संगठन कैसा किया जाए, उसका स्वरूप कैसा हो, वो इस बात से भी निर्धारित किया जाएगा कि ये जो सामान्य सिद्धांत है उसकी उसका उल्लंघन ना हो, ठीक। तो ये दोनों चीजें ऐसी हैं जिसके आधार पर हम क्या करने की कोशिश करते हैं, हम किसी सरकारी उपक्रम के स्वरूप को निर्धारित करने की कोशिश करते हैं कि उसका स्वरूप कैसा होगा। अच्छा, अब कुछ चीजें समझ लीजिए। सार्वजनिक क्षेत्र में जैसे हम लोग बात करते हैं ना कि सार्वजनिक क्षेत्र का मतलब क्या हुआ, तो एकदम से समझ में आता है पब्लिक सेक्टर, इंग्लिश में उसको बोलते हैं पब्लिक सेक्टर। अब पब्लिक सेक्टर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले करेगा? पब्लिक बोला जा रहा है तो पब्लिक का मतलब क्या होता है हमारे देश में? लोकतंत्र है, तो लोकतंत्र में हम लोग सोचते हैं सरकार। तो एक तो दिमाग में आता है कि सरकार यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। क्या समझ में आता है? सरकार, पब्लिक सेक्टर मतलब सरकार यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होगी। कैसा इंपॉर्टेंट? तो सरकार की अहम भूमिका है। अब सरकार कौन होता है? देश का प्रधानमंत्री सरकार है क्या? देश के जो कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं वो सरकार है? देश में जो आईएएस ऑफिसर्स हैं वो सरकार है क्या? देश में जो पूरी देश की जनता है वो सरकार है क्या?
या देश में कोई विभाग है, आप जाएँगे तो आपको दिखेगा रक्षा मंत्रालय यहाँ पर लिखा हुआ है, तो वो सरकार है क्या? बहुत सारी चीजें मिलकर के सरकार है, ठीक है। अब जब बोला जाता है कि सरकार की अहम भूमिका होगी, तो सरकार में किन लोगों की अहम भूमिका होगी? और सरकार भी हमारे देश में लोकतंत्र है, तो सरकार की जो ज़िम्मेदारी आती है वो किसके प्रति आती है? लोगों के प्रति आती है। क्यों? क्योंकि लोकतंत्र है। और लोगों को डायरेक्टली कौन रिप्रेजेंट करता है? संसद। अब संसद में भी लोकसभा है और राज्यसभा है, तो संसद के प्रति जवाबदेही होती है सरकार की, और जो संसद है वो लोगों का ही प्रतिनिधित्व है। तो समझ लीजिए कि देश में जितने भी लोग हैं उन लोगों को एक एक को जाकर के तो जो भी सरकार काम कर रही नहीं बता सकती है, है ना, वो बहुत ही प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल भी रहेगा। और इसीलिए लोगों ने अपने अपने प्रतिनिधित्व करने वाले लोगों को भेजा हुआ है, रिप्रेजेंट करने वालों कि आप हमारे यहाँ के सांसद हो तो आप जाकर के हमारी तरफ से आप हम सारे लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो आप जाकर के बात सुनना हमारी ठीक से। ऐसे ही देश भर से सांसद निकल करके आए, वो लोग पहुँच गए सांसद संसद में। अब उस संसद के प्रति जवाबदेही बन रही है कुछ लोगों की, तो किस लोगों की बन रही है? जो सरकार है। तो सरकार कौन है? सरकार वो है जो जनता के लिए बहुत सारे निर्णय ले रही है। अब सरकार बनती कैसे हमारे देश में, तो वो हम लोग पॉलिटी में पढ़ना स्टार्ट करेंगे। सिंपल मेजोरिटी होनी चाहिए, पचास परसेंट ज्यादा आपकी सीट्स हैं तो आपकी सरकार बन जाएगी। तो आपको बहुत सारे निर्णय लेने का अधिकार मिल जाता है। अब वैसी स्थिति में भी सरकार में जो लोग चुन करके आते हैं वो तो चीफ एग्जीक्यूटिव बोला जाता है उनको, कार्यपालिका में सबसे ऊपर हो जाते हैं जितने भी मंत्री हैं, लेकिन उनके साथ साथ बहुत सारे सरकारी कर्मचारी भी होते हैं, आईएएस ऑफिसर्स भी होते हैं, स्वास्थ्य और कानून व्यवस्था को देखने के लिए पुलिस सर्विस ऑफिसर्स होते हैं, फिर बहुत सारे रेवेन्यू सर्विस ऑफिसर्स भी हैं। तो ये सारे लोग भी हैं, इनका तो चुनाव नहीं होता, ये तो हमेशा ही रहते हैं। तो बहुत सारे कर्मचारी भी हैं जो इसमें काम कर रहे होते हैं, ठीक है, इनको बोला जाता है कि हम लोग गवर्नमेंट सर्विस में हैं, ठीक। तो ये सारे लोग भी हैं। अब इनमें से कोई डिसाइड करेगा क्या, जब हमें कोई पब्लिक सेक्टर बनाना है तो पब्लिक सेक्टर बनाने में कौन डिसाइड करेगा? पहली बात तो सरकार कौन है, हम लोगों ने इसकी बात कर ली। अब जनता डिसाइड करेगी क्या, या कर्मचारी डिसाइड करेंगे, या कुछ ऑफिसर्स है वो डिसाइड करेंगे? तो जनता सीधे तौर पर डिसाइड नहीं कर रही होती है, इनडायरेक्टली डिसाइड करने में रोल प्ले करती है। क्यों? क्योंकि जनता का जो प्रतिनिधित्व करने वाले लोग हैं, जितने भी सांसद हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो हमारे पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं और पार्लियामेंट के प्रति उत्तरदायी है सरकार। तो यहाँ पे इनडायरेक्टली जनता का भी रोल हो जाता है, ठीक। लेकिन कर्मचारी और कार्यालय इनका काफी डायरेक्ट रोल रहता है, ठीक है। जो भी आईएएस ऑफिसर्स हैं या बाकी भी सर्वेंट्स हैं, लोअर ऑफिसर्स हैं, लोअर रैंक ऑफिसर्स, वो भी डिसाइड कर रहे होते हैं, मंत्री भी डिसाइड कर रहे होते हैं, और ऑफिसर्स हैं वहाँ पर पूरा स्ट्रक्चर ऐसा बना होता है कि वो लोग डिसाइड कर रहे होते हैं। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग किसी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग को बनाने में, उसके निर्माण में इन लोगों का डिसीजन होता है, ठीक। अच्छा, अब डिसीजन के साथ साथ काम भी ये लोग कर रहे होते हैं। तो हमें क्या समझ में आ जाता है कि सबसे पहली बात तो है कि सरकार जो है वो अहम रोल प्ले कर रही है और सरकार भी लोगों के थ्रू कर रही होती है। अब वो लोगों के थ्रू जब कर रही होती है प्राइवेट सेक्टर में क्या होता है, मेरा बिजनेस है, मुझे पता है, मैं डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल हूँ। यहाँ पर सरकार में अल्टीमेटली कौन रिस्पॉन्सिबल है, अल्टीमेटली किसकी जवाबदेही बनेगी? तो अलग-अलग तरह के उपक्रमों में अलग-अलग तरह के लोगों की जवाबदेही तय की जा रही होती है और इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, अलग-अलग तरह के फॉर्म्स लेकर के आते हैं, अलग-अलग तरह के स्वरूप लेकर के आते हैं और उन स्वरूपों का निर्धारण कुछ तरह से कानूनों में, आ, कानून के हिसाब से ही होता है। जब भी देखिए रूल ऑफ लॉ हमारे यहाँ बोला जाता है कि कानून का राज है, तो हर चीज जो कानून के साथ में निर्धारित है उसका पालन किया जा रहा होता है, ठीक है। तो अब हम लोग बात करेंगे कि किस किस तरह के उपक्रम होते हैं, लेकिन सिंपल समझ लीजिए सरकारी उपक्रम में सर्वजन का स्वामित्व है। सरकार के पास जो पैसे हैं वो किसके हैं, जनता के हैं। जनता के ऊपर टैक्सेस हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस भी हैं। आप कोई भी सामान खरीदते हैं, मैंने मार्कर खरीदा तो इसके ऊपर जीएसटी दिया, तो सारे लोगों का पैसा निकल कर के आ रहा है। साथ में इस देश के जो संसाधन है, देश के संसाधन किसके हैं, देश के लोगों के हैं। अब उन देश के संसाधनों से कितना पैसा आएगा, कैसे आएगा, सरकार बेचेगी, कोई खनन, कोई खनिज पदार्थ है तो वो भी सरकार बेच रही है, तो वास्तव में वो सरकार का संसाधन थोड़ा ही ना है, वो तो पूरे देश का है। तो पूरे देश का संसाधन होने की वजह से ही जो सरकार के पास जितनी भी संपत्ति है वो लोगों की ही है। तो इस वजह से हम लोग बोलते हैं कि जो स्वामित्व है सरकारी जो उपक्रम है उनके ऊपर, वो सारे लोगों का है, सर्वजन का स्वामित्व है। अच्छा, अब सर्वजन का स्वामित्व है और साथ में अगर इन पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को चलाना है तो पैसे की जरूरत पड़ेगी। तो जो लोगों का ट्रेजरी होता है मिला करके, क्या उसको बोलते हैं हम लोग, सरकारी कोष, ठीक है। जनता का ही पैसा से मिलकर के जो बन गया या पूरे देश की संपदा को बेच करके, जैसे मान लीजिए आयरन ओर है, अब इंडिया से जापान में भेजा जाता है, एक्सपोर्ट किया जाता है, तो हमारे यहाँ का जो आयरन ओर है वो लोगों का है, किसी एक इंसान का थोड़ी ना है, किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का थोड़ी ना है, किसी एक आईएएस ऑफिसर का थोड़ी ना है, पूरे देश के लोगों का है। और वो पूरे देश के लोगों का जब हम लोग उसको बेच रहे हैं तो एक तरह से लोगों के वेल्थ का ही तो पैसा है सरकार के पास। तो वो जो कोष मिलकर के तैयार होता है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, सरकारी कोष। वो भी फिर अलग अलग तरह के होते हैं, उसका भी हम लोग कभी बात करेंगे। तो सरकारी कोष का प्रयोग किया जाता है इसके परिचालन में, ऑपरेशंस में, इस तरह की कंपनीज के या इस तरह के एंटरप्राइजेस का। अच्छा, और क्योंकि सरकार जो कुछ भी कर रही होती है वो जनता के संसाधनों से कर रही है, इसलिए जनता के प्रति जवाबदेही बन जाती है। ये भी हमें समझ में आ गया। अच्छा, अब ये बात हमें समझ में आ चुकी है और इतनी बात समझ में आ चुकी है तो बात कर लेते हैं कि किस तरह के स्वरूप होते हैं, कैसे पिक करना है वो समझ में आना चाहिए। अब स्वरूप क्या क्या है, तो तीन तरह के हम लोगों ने देखा था पिछले वीडियो में बात की थी बहुत ब्रीफ में। एक तो हमारे हो जाते हैं विभागीय उपक्रम, डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग्स, ठीक है। दूसरा हो जाते हैं वैधानिक नियम, स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन। स्टैट्यूट बोलते हैं किसी कानून को, विधान को, ठीक है। क्या होता है, S T A T U T, statute मतलब होता है कोई कानून है, कोई लॉ है, उसको स्टैट्यूट बोल देते हैं कि कोई अधिनियम बनाया गया। तो स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन का मतलब क्या हुआ, कोई वैधानिक निगम है। और तीसरा होता है गवर्नमेंट कंपनी, ठीक। अच्छा, ब्रीफ में हम लोगों ने बात कर ली थी, जल्दी से रिपीट कर देता हूं। ये विभागीय उपक्रम हम लोग ठीक से देखेंगे इसी वीडियो में। वैधानिक निगम में क्या होता है कि कोई एक नया कानून बनाया गया, ठीक है, उस कानून के अंतर्गत एक सरकारी उपक्रम बना दिया गया। तो किसी एक विशेष कानून के अंतर्गत बनने वाला सरकारी उपक्रम को हम लोग क्या बोलेंगे? स्टैट्यूटरी कॉर्पोरेशन, वैधानिक निगम। ऐसे ही कोई अलग से कानून नहीं बनाया गया, जो कंपनीज़ एक्ट है, जिसमें सारी प्राइवेट कंपनीज़ पर रजिस्टर हो रही थी, उसी में आपने एक गवर्नमेंट कंपनी को रजिस्टर करा दिया तो उसको क्या बोल देते हैं? गवर्नमेंट कंपनी को रजिस्टर कराने का मतलब क्या होगा? कोई ऐसी कंपनी जिसमें सरकार की हिस्सेदारी इक्यावन परसेंट से ज़्यादा हो तो उसको क्या बोलेंगे? गवर्नमेंट कंपनी। अब यहाँ पे सोचिए, एक, एक मिनट के लिए सोचिए, कंपनी तो आ गया लिख करके, क्या सोल प्रोप्राइटरशिप हो सकती है? एक अकेला इंसान तो सरकारी उपक्रम में हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि वो तो पूरी तरह से प्राइवेट है, एक इंडिविजुअल काम कर रहा है। यहाँ तो सरकार पूरे देश को रिप्रेजेंट कर रही है, या कोई राज्य सरकार है तो पूरे राज्य को रिप्रेजेंट कर रही है, तो यहाँ पर सोल प्रोप्राइटरशिप तो हो नहीं सकती। दूसरा हम लोगों ने पढ़ा होता है साझेदारी। साझेदारी में भी दो तीन इंडिविजुअल्स आकर के काम करते थे, ठीक है, या दो तीन से ज्यादा भी हो सकते हैं। कुछ इंडिविजुअल्स आए, उन्होंने आकर के आपस में कुछ बिजनेस स्टार्ट किया प्रॉफिट कमाने के उद्देश्य से, उसको हम लोग साझेदारी बोलते थे, वो भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो सरकारी उपक्रम है क्योंकि, तो वो भी नहीं हो सकता। कोऑपरेटिव सोसाइटी हो सकता है क्या? उसमें हम लोगों ने देखा था कि दस एडल्ट आते हैं और साथ में जो इंटरमीडियरीज है उनके द्वारा शोषण ना किया जाए, इसलिए कुछ हम अपना एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं, तो उसको बोल देते हैं। यहाँ पे दस इंडिविजुअल्स कौन होते थे? कोई भी हो सकते थे दस एडल्ट्स। अब वो तो यहाँ पर हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि सरकारी सारे लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ना। और हिंदू फैमिली बिजनेस भी नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि हिंदू फैमिली बिजनेस भी एक ही परिवार विशेष के लोगों के द्वारा चलाया जा रहा है, तो पूरे देश या पूरे राज्य को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। इसलिए जो भी हम लोगों ने फॉर्म्स वहां पर पढ़े हुए थे उसमें से सोल प्रोप्राइटरशिप, एकल स्वामित्व, साझेदारी, पार्टनरशिप, हिंदू फैमिली बिजनेस, हिंदू परिवार व्यवसाय और साथ में सहकारी समिति, कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये तो हो ही नहीं सकते। कंपनी फॉर्म एक ऐसा है जहां पर सरकार भी आकर के रोल प्ले कर सकती है, ठीक। तो ये हम लोगों ने चीजें देखी। अब इन तीनों में हम लोग बात करते हैं सबसे पहले डिपार्टमेंटल अंडरटेकिंग्स की। अंडर इसकी क्या क्या विशेषता है उसको देखेंगे। अभी आप बिल्कुल ब्रीफ में समझ लीजिए कि सबसे पुराना सिस्टम यही है। जब सरकारी ढांचा बनना स्टार्ट हुआ ऐतिहासिक दृष्टिकोण से, तो सबसे पुराना और परंपरागत स्वरूप जो है वो इसी को माना जाता है। इसमें हमें कुछ अलग अलग से कंपनी वगैरह बनाने की आवश्यकता नहीं है। सरकार का एक विभाग है, रक्षा विभाग। अब रक्षा विभाग में जो लोग काम कर रहे हैं वो लोग सारे के सारे लोग किसमें हो गए? डिफेंस में ही, तो वो सरकार का ही एक अंग माना जाएगा उसको, ठीक है। तो होता क्या है कि मंत्रालय में एक विभाग बोल दिया, तो विभाग मतलब क्या हुआ? विभाग एक हिस्सा है, एक भाग है। तो जैसे शिक्षा मंत्रालय है, तो शिक्षा मंत्रालय में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो काम कर रहे हैं सीधे तौर पर, तो वो सरकार के मंत्रालय का ही एक एक्सटेंडेड पार्ट है, ठीक है, उसी का एक विस्तार है, उसी का एक हिस्सा है, उसका अपना अलग से कोई भी वैधानिक अस्तित्व नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि वो आ, कोई एक जो भी एंटरप्राइज है, जो उपक्रम है, उसका अपना अलग से कोई एग्जिस्टेंस है, मतलब उसको किसी भी तरह से विधान में या कानून में अलग से मान्यता मिली हुई, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो उसी मंत्रालय का एक एक्सटेंशन है, ठीक है। तो सीधे तौर पर सरकार का हिस्सा है, समझ गए आप। अच्छा, सरकार की गतिविधियों के महत्वपूर्ण भाग होते हैं, क्योंकि सरकार गतिविधियां ही इन्हीं के माध्यम से करती है। सरकार को कोई भी एक्टिविटी करनी है तो इन्हीं लोगों के माध्यम से की जा रही होती है, और इनमें काम करने वाले जो लोग होते हैं ना, उनको पूरी तरह से गवर्नमेंट एम्प्लॉय माना जाता है, ठीक है। अभी आप समझेंगे, जैसे समझ लीजिए एक जब चुनाव वगैरह होते हैं ना तो बहुत सारे सरकारी लोगों की ड्यूटी लगती है। आप लोग शायद जानते होंगे, आपके आसपास कोई हो। तो जो सरकार के एकदम क्लोज जो डिपार्टमेंट्स होते हैं ना, उन लोगों को अलग तरह की ज़िम्मेदारी दी जाती है। फिर एक होता है पीएसयू जैसे ओएनजीसी, उन लोगों को इस तरह की ज़िम्मेदारी नहीं मिलती है। पब्लिक सेक्टर बैंक्स भी हो गई, जैसे एसबीआई में काम करने वाले लोग हैं, उनको उस तरह की ज़िम्मेदारी नहीं दी जाती है, ठीक है। तो ऐसे ही क्या होता है कि उस टाइम पर आपको समझ में आ रहा होता है कि नहीं नहीं, ये लोग पूरी तरह से सरकारी कर्मचारी हैं। तो कौन लोग पूरी तरह से सरकारी कर्मचारी हैं? जो सरकारी विभागों में काम कर रहे हैं, ठीक है। सरकारी उपक्रमों में अलग तरह के जैसे निगम भी आ सकते हैं, ओएनजीसी का मैंने नाम दिया, ऐसे स्टेट बैंक ऑफ़ इंडिया आ सकती है, तो वो पूरी तरह से सरकारी नहीं है, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है कि डायरेक्टली पूरी तरह से सरकारी है, इनका सब कुछ जो है वो ट्रेजरी से आ रहा होता है, सरकारी खजाने से आता है। अच्छा, तो इसी के जो विशेषताएँ हैं उसको हम लोग देखते हैं। बाकी बस ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उदाहरण में आप समझ लीजिए कि रेलवे और डाक एवं तार विभाग हो सकता है। और जब हम लोग मंत्रालय की बात करें तो हमें पता है कि हमारे यहाँ एक तरह से वैसे तो तीन स्तरीय सरकारें होती हैं, केंद्र हो गया, राज्य हो गया, उसके बाद से लोकल बॉडीज भी होती है हमारे यहाँ पर। लोकल बॉडीज में क्या होता है, शहरों में निगम आ जाते हैं या नगर पालिका होती है या महानगर पालिका होती है या नगर निगम होते हैं। गाँव में क्या होता है, जिला पंचायत होती है, क्षेत्र पंचायत होती है, ग्राम पंचायत होती है, तो वो तीसरे स्तर पर भी हो रहता है। लेकिन यहाँ पर मुख्य रूप से जब हम लोग मंत्रालय की बात करते हैं तो मंत्रालय राज्य और केंद्र में पाए जाते हैं। तो केंद्र और राज्य सरकार दोनों में ही मंत्रालयों के अंतर्गत विभाग हो सकते हैं और इन्हीं को पूर्ण सरकारी कर्मचारी कहते हैं। रेलवे एवं डाक एवं तार विभाग, ये दोनों ही सेंट्रल गवर्नमेंट के, के अंतर्गत आने वाले विभाग हैं, जहां पर काम करने वाले सारे लोग क्या होंगे, पूरी तरह से गवर्नमेंट एम्प्लॉइज होंगे। तो इसी में हम लोग इन तीनों को विभागीय, वैधानिक, विभागीय उपक्रम, वैधानिक निगम और सरकारी कंपनी, इसी को अपने अगले, अगले आने वाले वीडियोस में देखेंगे। इनकी क्या क्या विशेषताएं हैं, इनके क्या लाभ हैं, इसमें क्या हानियां हैं, उनको देखते हैं।
इस वीडियो के प्रायोजक हैं आप, और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करना चाहते हैं तो पैट्रियन पर जाकर या फिर स्क्रीन पर दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन कर अपना योगदान जरूर दें।
apniclass का उद्देश्य आप सभी के लिए आप ही की भाषा में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराना है। कक्षा 12 तक के सभी प्रमुख विषयों पर हम वीडियोस बना रहे हैं और कुछ विषयों पर वीडियोस आपके अपने चैनल apniclass की ही अन्य प्लेलिस्ट पर अपलोड भी हो चुके हैं। ज्ञान के प्रकाश से देश को सशक्त बनाने के हमारे इस प्रयास में इस चैनल को सब्सक्राइब करके और लोगों के साथ शेयर करके अपना बहुमूल्य योगदान जरूर दें। पढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया।